कि अस्सलाम अलेकुम आज हम बनाएंगे मटन दम बिर्यानी यह हम बनाएंगे 30 से 35 लोग के लिए तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले आफनी बना लेंगे अपन यह सिक्स केजी वाश करावा मटन है अब हम इसमें आड़ करेंगे अद्रकलेसन पेस्ट 300 ग्राम अद्रकलेसन पेस्ट आड़ करना है इसमें नमाख आड़ करना है इसमें 4 तू 5 टेबोल स्पुन नमाख आड़ करना एलियाची पॉडर तुिसपून एट करना है इसमें कमपल्सरी आड़ करना फ्लेवर अच्छा बता है एलियाची पॉडर आड़ करें तो 70 ग्राम्स रेड चिली पॉडर हैं अब इसमें ग्रीन चिली प्वेस्ट भी आट करना इसलिए 70 ग्राम्स ले रही हैं और तीन से चार मीडियन साइस की प्यास कटी भी आट करना इसमें में कोप् मिर्पुधीना इड़ करना है समें कोप् मेर एक्छार कटने आड़ करना ना हरी मिर्ची का पेस्थ है है in 70 ग्राफ्श हरी पिएयों ट्रेंप्राइब ना है शाजिरा लॉंग इलाइची पटा यह दस दस ग्राम है यह सब कसूरी मेथी टू टेबल स्पून लेना है अच्छा से मिक्स कर लेने का है इसको अच्छा से मिक्स कर लेके 30 मिनिट्स के लिए रख देना इसमें हल्दी पॉडर आड़ ने करना तो गोश्ट की बोटी जैसे जरा काली हो जाती इसलिए बुलके हल्दी ने अट कर अच्छे से मिक्स कर ली मैं इसको मिक्स कर लिए बाश से ढ़कन से ढ़ापके 30 मिनिट में तो 40 मिनिट तक रखते ना इसी ज़िए अब 30-40 मिनिट के बाद इसमें हम दो लीटर धाइं अट करेंगे इसमें अब हम इसमें आड करेंगे ऑईल ये तले सो प्यास का तेल है 500 ml आड करना है पूरा ये जरसो दो लीटर तेल था उसमें जरसो वान एंड आफ केजी ऑनियन फ्राइ कर ली थी मैं वाई तेल है ये वान एंड आफ केजी जरसो तलीवी प्यास है ये अच्छे से क्रश कर लेना इसको क्रश कर लेके इसमें आड करना अब हम इसमें आड करेंगे घी एक बीस ग्राम जितना घी आड करना है असली घी आड करना है इसमें आड करना है। कि अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना कि अच्छे से मिला लेना इसको मिर्ची नम्मक टेस्ट करना कम ज्यादा है तो मिक्स करना भी यह टाइम पे पांच नीबू का रस इसमें आड़ करना एक दस ग्रम जितना खोवा आड़ करना इसमें अच्छे से मिला लेना अखनी कुछ धकन से धाब के गंटे के लिए रख देना च्छे किलो बासमती रईस है यह धो के अच्छे से भीगा देना इसको एक घंटे के लिए अब यह पंदरा किलो का जितना बड़ा बगोना ले लेके उसमें जो सो पानी आड़ करना आदा बगोना जितना रहता उतना पानी आड़ करके शाजीरा लौंगी लाइची नमक कम है तो फिर आड़ कर ले सकते हैं अधना उन्टे को टेस्ट करके देखना नमक कम है तो थोड़ा आड़ कर लेना अब अच्छा आपकरा आधन इसमें से चार गलास जितना अखनी में आड़ करेंगे आपन यह पानी अच्छा अधना उन्ट्रा ना अब चावल आट करेंगे वाम इसमें ज्यादा और नहीं से उनना उन्ट्रा पर निट्द आपके निकाल देता अब इसमें एक लेयर लगा न ही बनाबर सेकंड लेयर जैसो 40% ऐसा कुक हो ना उसके बाद सेकंड लेयर लगा देना हाई फ्लेम पर पका लेना इसको चावल को अब थार्ड लेयर लगाना थोड़ा एक 5 मिनंस ऐसा चावल को पका लेना पका लिये बस है 50% ऐसा कुक हो गया तो अब इसने थार्ड लेयर भी लगा देना शरण detonे कुक हो थार्व उदरे थार्ड लेको सब एक रहड़ा कर दोदा है क्यो तो फींदेल गजाद साला वाल लेके लेना जावल ओधिसस्जन अब दो लेको श्यान टार्ड हो दिस् shift Franken-धोप सेथावल iki को अब हम इसमें जैसों बचा हुआ जो तेल था वह आड़ कर दींगें कि फूट कलर आड़ करना है आप्शनल है आड़ कर सकते नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अब जो बचिवी प्यास थी ना तली प्यास वह अड़ कर लेना है अब से कांड थोड़ा साहर अधन्यां आड़ करना है कि इसमें आड़ करना अब जो अधन के लिए पानी थाना वो दो को घ्राइन से आट करना आप इसको डगं से कवर करके दम के लिए रखना फृटी-फइय कि अब इसके लास्ट में ज़र से घीद आड़ करना असलिक एक टेस्ट अच्छा था लास्ट में आड़ करने से दो तिन स्पून्स आड़ करना उपर से घी